फिल्म निर्माता रोहित शेट्टी अपनी एक्शन से भरपूर फिल्मों के लिए जाने जाते हैं। फिल्म निर्माण में निर्देशक में उनकी ट्रेनिंग उनके पिता AB SHETTY के साथ उनके जवानी के दिनों में शुरू हो गई थी। रोहित शेट्टी के पिता 1970 के दशक में हिंदी सिनेमा में एक प्रसिद्ध स्टंटमैन, एक्शन कोरियोग्राफर और एक्टर रहे। रोहित शेट्टी आज एक्शन फिल्मों के लिए जाने जाते हैं। हाल ही में उन्होंने एक ऑल टाइम BLOCKBUSTER फिल्म का राज खोला, जिसके बारे में शायद ही कोई जानता हो। फिल्मी दुनिया में एक दूसरे के साथ मन मुटाव के कई किस्से आपने सुने होंगे। कोई एक्टर एक दूसरे को देखना पसंद नहीं करता तो कभी एक्ट्रेसेस के बीच का कैट फाइट सुर्खियों में रहती है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि अपने अहम के चक्कर में AB SHETTY ने उनचास साल पुरानी ऑल टाइम BLOCKBUSTER फिल्म को छोड़ दिया था? क्या है ये मज़ेदार किस्सा, चलिए आपको बताते हैं। इस अनसुने किस्से का जिक्र हाल ही में फिल्म निर्माता रोहित शेट्टी ने किया। उन्होंने बताया कि आखिर वो क्या कारण था जिसके कारण उनके पिता ने BLOCKBUSTER फिल्म को छोड़ दिया था। ये फिल्म थी साल उन्नीस सौ पिचहत्तर में रिलीज हुई शोले। रोहित शेट्टी ने एक इंटरव्यू में बताया कि शोले रिलीज हुई थी लेकिन चार दिन तक नहीं चली। इसके बाद मेकर्स ने इसे दोबारा शूट करने का फैसला किया। किसी ने कहा गब्बर की आवाज़ ठीक नहीं है तो किसी ने कहा आपको अमित जी को दोबारा जिंदा करना चाहिए। ऐसा इसलिए क्योंकि फिल्म रिलीज होने तक वो बहुत बड़े स्टार बन गए थे। उन्होंने बताया कि शोले के लिए रमेश सिप्पी के साथ उनके पिता काम करते थे, लेकिन शोले में उन्होंने अपने सम्मान को ऊपर रखा और हिंदी सिनेमा के सबसे बड़ी फिल्मों में से एक इस फिल्म को छोड़ दिया। उन्होंने ऐसा क्यों किया, इसका भी फिल्म मेकर ने खुलासा किया। रोहित शेट्टी ने बताया कि उनके पिता यानी AB SHETTY नियमित रूप से रमेश सिप्पी के लिए स्टंट कोरियोग्राफर करते थे, लेकिन इस फिल्म के लिए उन्होंने ट्रेन सीक्वेंस की शूट करने के लिए भारत के बाहर से एक टीम बुलाई थी। इस बात से उनके पिता खुश नहीं थे, इसलिए उन्होंने अपने गुरूर को ऊपर रखा और शोले का हिस्सा ना बनने का फैसला किया। रोहित ने बताया कि उनके पिता को कभी भी इस बात का पछतावा नहीं था क्योंकि उन्होंने अपने करियर में बहुत सारी फिल्में की थीं।